नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand स्थापना दिवस को भव्य बनाने में जुटी Hemant सरकार। राज्य स्थापना दिवस को लेकर Hemant सरकार ने तैयारियां शुरू कर दी है। 15 नवंबर को पूरे राज्य में आयोजित होने वाले Jharkhand स्थापना दिवस के मौके पर राज्य सरकार कई सौगात देने की तैयारी में है। मुख्य समारोह राजधानी Ranchi में होगा। प्रमंडल और जिला स्तर पर भी कार्यक्रम आयोजित करने की तैयारी की जा रही है। बता दें, राज्य स्थापना दिवस पर एक बार फिर Hemant सरकार द्वारा सरकार आपके द्वार के तीसरे चरण की शुरुआत की जाएगी। वहीं Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग विभिन्न पदों पर चयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र देने की तैयारी कर रहा है। वहीं कैबिनेट मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने राज्य स्थापना दिवस की जानकारी देते हुए कहा है कि यह Jharkhand के लिए उत्सव है, इसे भव्य बनाने की तैयारी की जा रही है। इस मौके पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन राज्यवासियों को कई सौगात भी देंगे। राज्य स्थापना दिवस को लेकर मुख्य सचिव ने सभी विभागीय सचिवों और जिला स्तर पर उपायुक्तों से राज्य सरकार द्वारा संचालित योजनाओं की विस्तृत रिपोर्ट देने को कहा। इसके अलावा स्थापना दिवस पर राज्य के पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों को Jharkhand राज्यपाल पदक, Jharkhand पुलिस पदक और Jharkhand मुख्यमंत्री पदक भी दिए जाएंगे। देश का पहला एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप के आयोजन से Jharkhand गौरवान्वित, Cm Hemant. भारत में पहली बार एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप आयोजित किया जा रहा है। पहली बार आयोजित होने वाले इस बड़े टूर्नामेंट की जिम्मेदारी Jharkhand को दी गई है। इसे यादगार बनाने के लिए Jharkhand सरकार हर कोशिश कर रही है। बता दें, 27 अक्टूबर से 5 नवंबर तक मोराबादी स्थित अंतर्राष्ट्रीय एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में होने वाले इस चैंपियनशिप को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने उम्मीद जताते हुए कहा है कि इस खेल के आयोजन से Jharkhand में और खेल को बढ़ावा मिलेगा और खिलाड़ी प्रोत्साहित होंगे। मीडिया कर्मियों से बातचीत के दरमियान मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि आमतौर पर इस तरह के खेल के आयोजन में हजार रुपये तक की टिकट की व्यवस्था होती है, जिस दौरान इसमें कालाबाजारी भी होती रहती है, मगर Jharkhand में यह बिल्कुल भी निःशुल्क होगा। नए साल से बदलेगी सरकारी स्कूलों के क्लास एक से आठ तक की किताबें। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के क्लास एक से आठ की किताबें अगले साल से बदल जाएंगी। शैक्षणिक सत्र 2024-25 से बच्चों को नई किताबें मिलेगी। नई किताबों में कई बदलाव किए जा रहे हैं, कई नए चैप्टर भी जोड़े जाएंगे। वहीं एनसीईआरटी की अंग्रेजी में छपी किताबें का हिंदी में अनुवाद करके बच्चों तक पहुंचाया जाएगा, ताकि बच्चे हिंदी में पढ़ाई कर आसानी से विषय के बारे में समझ विकसित कर सके। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निर्देश पर Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है।
Jharkhand के पाँच जिलों में किसान बचाओ अभियान। Jharkhand किसान महासभा और जय Jharkhand अभियान के संयुक्त तत्वावधान में किसान बचाओ यात्रा की शुरुआत की जा रही है। प्रथम चरण में 50 पंचायतों में इस अभियान के तहत किसान पंचायत का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें बोकारो, रामगढ़, Ranchi, हजारीबाग, गिरिडीह, धनबाद और गुमला जिले के विभिन्न पंचायत शामिल होंगे। बता दें, किसान बचाओ महाअभियान का शुभारंभ बोकारो जिले के गोमिया प्रखंड के पचमो पंचायत से 28 अक्टूबर से किया जाएगा। पचमो पंचायत के झुमरा गांव के सरना स्थल से यह यात्रा शुरू होगी। बताया गया है कि यह अभियान ऐतिहासिक होगा, जो किसानों की दशा व दिशा तय करेगी। ये जानकारी Jharkhand किसान महासभा अध्यक्ष राजू कुमार महतो ने दी है। बाबूलाल की संकल्प यात्रा के समापन समारोह में शामिल होंगे जेपी नड्डा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा 28 अक्टूबर को Ranchi के हरमू मैदान में होने वाली संकल्प यात्रा समापन कार्यक्रम के मुख्य अतिथि होंगे। भाजपा के प्रदेश महामंत्री एवं मुख्यालय प्रभारी डॉक्टर प्रदीप वर्मा ने बताया है कि नवरात्र एवं दुर्गा पूजा के कारण संकल्प यात्रा का अवकाश था। यात्रा का नौवां और अंतिम चरण 26 अक्टूबर से प्रारंभ होगा, जो 28 अक्टूबर को संयुक्त सभा के साथ संपन्न होगा। वहीं 26 अक्टूबर को बाबूलाल मरांडी बाघमारा विधानसभा क्षेत्र और 27 अक्टूबर को ईचागढ़ और सिल्ली विधानसभा क्षेत्र में जनसभा को संबोधित करेंगे। समापन समारोह की तैयारी जोर शोर से हो चुकी है। इस दौरान 312 अमृत कलश भी राष्ट्रीय अध्यक्ष को सौंपे जाएंगे। 11th jpsc नियमावली की पेच में फंसा। जेपीएससी सिविल सेवा परीक्षा एक पहेली बनकर रह गई है। परीक्षा से पहले और परीक्षा के बाद विवादों में घिरने की वजह से यहां के छात्र प्रभावित होते रहे हैं। इन विवादों के पीछे सबसे प्रमुख कारण Jharkhand गठन के बाद से अब तक जेपीएससी नियुक्ति नियमावली का नहीं बनना है। यही वजह है कि जो भी सिविल सेवा परीक्षाएं आयोजित की गई है वह सभी की सभी विवादों में रही हैं और न्यायालय तक मामला पहुंचता रहा। बता दें, एक बार फिर जेपीएससी नियमावली को लेकर उठे विवाद की वजह से ग्यारहवीं सिविल सेवा परीक्षा का विज्ञापन नहीं निकल पा रहा। छठी से दसवीं सिविल सेवा परीक्षा आयोजित हुई, करीब डेढ़ साल हो चुके हैं और छात्र इस इंतजार में हैं कि अब ग्यारहवीं सिविल सेवा परीक्षा का विज्ञापन आएगा। पीएम किसान की पंद्रहवीं किस्त जल्द। पीएम किसान योजना का लाभ उठा रहे किसानों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल मोदी सरकार जल्द ही पीएम किसान के पंद्रहवीं किस्त की राशि खाते में भेजने वाली है, जिससे Jharkhand के बयालीस फीसदी पंजीकृत किसान इससे लाभान्वित होंगे। जानकारी के मुताबिक केंद्र सरकार नवंबर माह में अगली किस्त भेज देगी। इसके लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। हालांकि सरकार ने अब तक इसका ऐलान नहीं किया है। बता दें कि पीएम किसान के लाभार्थियों को छः हजार रुपये नकद लाभ दिए जाते हैं, जिसका भुगतान तीन किस्तों में होता है।
पश्चिमी सिंहभूम में बेटों ने पीट पीट कर शराबी पिता को मार डाला। पश्चिमी सिंहभूम जिले के कुमार डोंगी थाना क्षेत्र अंतर्गत उडुंगा गांव में विजयादशमी की शाम पिता के व्यवहार से तंग आकर बेटों ने डंडों से पीट पीट कर अपने ही पिता चंद्रमोहन हेम्ब्रम उर्फ मंदिर हेम्ब्रम चौवालीस वर्षीय की हत्या कर दी। मृतक की पत्नी गृहवती हेम्ब्रम के बयान के अनुसार चंद्रमोहन अपने घर में शराब पीकर रोजाना लड़ाई झगड़ा करता रहता था। उनके छह बेटे हैं। वह तीन बेटे बेटों व पत्नी के साथ आए दिन मारपीट की घटना को अंजाम देता था। घटना वाले दिन मंगलवार सुबह भी पिता ने बड़ा बेटा सुशील हेम्ब्रम के साथ मारपीट की थी। जमशेदपुर हादसे पर Cm Hemant ने जताया दुख। जमशेदपुर के बिष्टुपुर थाना क्षेत्र के बोधन वाले घाट पर विसर्जन के दौरान हुए हादसे पर Cm Hemant सोरेन ने दुख जताया है। वहीं स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता भी घायल लोगों से मिलने के लिए टाटा मेन हॉस्पिटल पहुंचे। पूर्वी सिंहभूम में मंजूनाथ भयंत्री और सीनियर एसपी किशोर कौशल भी घायलों से मिलने के लिए अस्पताल पहुंचे। डीसी ने घायलों को बेहतर से बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराने के निर्देश दिए। बता दें कि जमशेदपुर में प्रतिमा विसर्जन के लिए मां दुर्गा की प्रतिमा लेकर पहुंचा एक ट्रक अनियंत्रित होकर पीछे की ओर ढलना पर लुढ़क गया, जिससे कम से कम पाँच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए और दो लोगों की मौत हो गई है। हादसे के बाद डीसी और एसपी ने श्रद्धालुओं से अपील की है कि अपनी सुरक्षा का ध्यान रखते हुए विसर्जन कार्यक्रम में शामिल हो। फुटबॉल खेलने के दौरान 11 खिलाड़ी अचानक हुए बेहोश। Jharkhand के गुमला जिले के चैनपुर थाना क्षेत्र के नातापाल गांव में मंगलवार देर रात 11 फुटबॉल खिलाड़ियों की अचानक तबीयत बिगड़ गई, जिससे गांव में हड़कंप मच गया। घायलों में सात महिला खिलाड़ी और चार पुरुष खिलाड़ी शामिल हैं। बताया जाता है कि नापातोल गांव के खिलाड़ियों की टीम फुटबॉल खेलने रायडीह प्रखंड के कोनार टोली गए थे। फुटबॉल खेलने के दौरान अचानक एक महिला खिलाड़ी बेहोश हो गए। उसके कुछ देर बाद ग्यारह लोग की भी तबीयत बिगड़ गई। इन्हें इलाज के लिए स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया, जहां से सात महिला खिलाड़ियों की गंभीर स्थिति को देखते हुए उन्हें गुमला रेफर कर दिया गया, जहां सभी का इलाज चल रहा है। वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर हुई बैठक। देश में वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर बुधवार को पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में समिति की दूसरी बैठक आयोजित की गई। बैठक में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, पूर्व सॉलिसिटर जनरल हरीश साल्वे, जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम गुलाम नबी आज़ाद के अलावा विधि आयोग के चेयरमैन ऋतुराज अवस्थी भी प्रमुख रूप से मौजूद रहे। इस दौरान लॉ कमीशन की ओर से एक पूरा रोड मैप भी पेश किया गया। समिति ने अपनी दूसरी बैठक में इस बार लॉ कमीशन के चेयरमैन को भी शामिल होने के लिए आमंत्रित किया था।
समिति जानना चाहती है कि देश में एक साथ चुनाव किस तरह से करवाए जा सकते हैं, इसलिए विधि आयोग के सुझाव और विचार जानने के लिए बुलाया गया था। सरायकेला में दहकते अंगारों पर चले भक्त, पैरों में नहीं पड़े छाले। सरायकेला प्रखंड अंतर्गत ऊपर दुगनी पंचायत के उखरी गांव में बुधवार को निया माड़ा का आयोजन किया गया और माता ठाकुरानी की पूजा अर्चना की गई। लगभग 30 महिलाएं पीले वस्त्र धारण कर स्थानीय सोना नदी से कलश लेकर पूजा स्थल पहुंची और कलश स्थापना करते हुए पूजा अर्चना की। भक्तों ने दहकते अंगारों पर नंगे पांव चलते हुए अपने आराध्य के प्रति हठ भक्ति दिखाई। दहकते सोलों पर नंगे पांव चलने के बावजूद उनके पैरों में छाले तक नहीं पड़े। स्वर्ण रेखा नदी के पानी की होगी जांच। Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने बुधवार को स्वर्ण रेखा नदी के दोमुहानी और मानगो ब्रिज के पास से पानी के नमूने लिए हैं। इससे पहले मंगलवार को भी पानी के नमूने संग्रहण किए गए थे ताकि यह पता चल सके कि प्रतिमा विसर्जन के पहले और बाद में प्रदूषण की मात्रा में कितना अंतर आया है। बता दें, Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के क्षेत्रीय पदाधिकारी जितेंद्र कुमार सिंह के अनुसार विसर्जन से पहले और बाद में नदियों के विभिन्न मापदंडों में बदलाव का पता चलता है, जिससे संकेत मिलता है कि पानी के समग्र स्वास्थ्य पर कितना प्रभाव पड़ेगा। भगवान बिरसा मुंडा के जन्मदिन पर उलिहातू आएंगे पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भगवान बिरसा मुंडा के जन्मदिन के मौके पर 15 नवंबर को उन्हें नमन करने उनकी जन्मस्थली खूंटी के उलिहातू गांव आएंगे। हालांकि उनके आगमन संबंधी कार्यक्रमों की अभी तक आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। प्रधानमंत्री का यह दौरा आने वाले चुनावों के लिए बेहद महत्वपूर्ण माना जा रहा है। जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस मौके पर जनजातीय समुदाय के लिए कई योजनाएं भी शुरू करने की घोषणा कर सकते हैं। उल्लेखनीय है कि पिछले वर्ष राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 15 नवंबर को उलिहातू का दौरा किया था। उन्होंने भगवान बिरसा मुंडा के वंशजों से मुलाकात की थी और उन्हें उपहार दिए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अक्सर अपने संबोधन में भगवान बिरसा मुंडा का जिक्र करना नहीं भूलते हैं। किताबों में इंडिया की जगह भारत शब्द होगा यूज, एनसीईआरटी का आ गया बयान। बता दें, एनसीईआरटी यानी राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की किताबों में इंडिया का नाम भारत हो जाएगा। यह सवाल इसलिए भी उठ रहा है क्योंकि मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि एनसीईआरटी द्वारा पाठ्यक्रम में संशोधन के लिए गठित उच्च स्तरीय समिति ने सभी स्कूली पाठ्यक्रमों में इंडिया की जगह भारत शब्द के इस्तेमाल की सिफारिश की है। हालांकि इस पर अब एनसीईआरटी का आधिकारिक बयान सामने आ गया है। एनसीईआरटी ने न तो इस मीडिया रिपोर्ट को सिरे से खारिज किया है और न ही इसका समर्थन किया है, मगर इतना जरूर कहा है कि अभी इन मीडिया रिपोर्ट्स पर टिप्पणी करना जल्दीबाजी होगी। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक एनसीईआरटी के सभी पाठ्यक्रमों में इंडिया का नाम बदलकर भारत करने की मीडिया रिपोर्ट पर एनसीईआरटी का कहना है कि चूँकि नए पाठ्यक्रम और पाठ्यपुस्तकों का विकास प्रोसेस में है और उस उद्देश्य के लिए एनसीईआरटी द्वारा डोमेन विशेषज्ञों के विभिन्न करिकुलर एरिया ग्रुप को अधिसूचित किया जा रहा है। बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा परिणाम नहीं है फाइनल, बीपीएससी अध्यक्ष। बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए जारी हुए रिजल्ट के संबंध में बीपीएससी अध्यक्ष ने बड़ा बयान दिया है। आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने कहा है कि बीपीएससी बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा परिणाम की मल्टी लेयर फिल्टरिंग कर रहा है, जिससे अयोग्य उम्मीदवारों को बाहर किया जा सके, इसलिए सभी घोषित परिणाम सशर्त हैं। इस संबंध में उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी शेयर किया है, जिसे कैंडिडेट देख सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने एक अन्य पोस्ट में कहा है कि बहुत जल्द हम सभी टीआरई पेपरों के लिए कट ऑफ अंक भी घोषित करेंगे। हजारीबाग बार एसोसिएशन वोटिंग के दौरान आपस में भिड़े वकील। हजारीबाग बार एसोसिएशन का चुनाव गहमा गहमी के बीच संपन्न हो गया। बुधवार शाम मतगणना शुरू होने के बाद अध्यक्ष पद के दावेदार और उनके समर्थक भारी संख्या में जमा हो गए। रात्रि अध्यक्ष पद पर दोबारा राजकुमार राजू के जीत की घोषणा के साथ मतगणना स्थल पर तब तनाव पैदा हो गया, जब राजू की जीत पर समर्थकों ने जमकर नारेबाजी शुरू कर दी। इसी दौरान उनके वकील भांजे मनीष से दूसरे वकील विवेक वाल्मीकि का झगड़ा हो गया। दोनों के बीच मारपीट शुरू हो गई। फिर तो मानो बार एसोसिएशन अखाड़ा बन गया। दोनों पक्षों के वकील आपस में भिड़ गए। Ranchi में अपना खौफ कायम करने के लिए मारी थी गोली। Ranchi में अपना खौफ कायम करने के लिए जिस अपराधी ने एक युवक को गोली मारकर उसे जीवन भर के लिए मानसिक रूप से अस्वस्थ बना दिया, अब उसी अपराधी की पुलिस ने हेकड़ी निकाल दी है। गिरफ्तारी के बाद कुख्यात अपराधी बिट्टू पांडे और उसके दो साथियों को पुलिस ने हथकड़ी पहनाकर सड़क पर परेड कराया। बता दें, राजधानी के पंडरा इलाके में मनीष नाम के युवक को गोली मारने वाले कुख्यात अपराधी बिट्टू पांडे को उसके दो साथियों के साथ पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने बिट्टू सहित तीनों अपराधियों को सड़क पर परेड करवाया ताकि लोग यह देख सके कि किसी भी अपराधी का अंजाम क्या होता है।
Cm Hemant की मां की बिगड़ी तबीयत, इलाज के लिए गई दिल्ली। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मां रूपी सोरेन की बुधवार को अचानक तबीयत बिगड़ गई है, जिसके बाद उन्हें दिल्ली ले जाया गया। सीएम की पत्नी कल्पना सोरेन उन्हें लेकर दिल्ली गई हैं। मुख्यमंत्री खुद उन्हें छोड़ने के लिए Ranchi एयरपोर्ट गए हुए थे। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मां की तबीयत खराब हो गई है। शाम में अचानक उनकी तबीयत में खराब होने की सूचना मिली। मिली जानकारी के अनुसार सीएम की पत्नी उन्हें लेकर दिल्ली रवाना हुई। आपको बता दें कि पिछले दिनों भी उनकी माता की तबीयत खराब हुई थी, जिनको इलाज के लिए Ranchi में भर्ती करवाया गया था। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन उनको एयरपोर्ट छोड़ने गए थे। एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप की तैयारियों की समीक्षा। भारतीय हॉकी के इतिहास में Jharkhand एक नई कहानी लिखने जा रहा है। देश में पहली बार एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन Ranchi में हो रहा है। भारत के अलावा चीन, कोरिया, जापान, मलेशिया और थाईलैंड की टीमों के बीच खिताबी भिड़ंत होनी है। सभी टीमें Ranchi आ चुकी है। 27 अक्टूबर से 5 नवंबर तक चलने वाले प्रतियोगिता की तैयारियों को लेकर विकास आयुक्त अरुण सिंह ने उच्च स्तरीय आयोजन समिति के साथ समीक्षा बैठक की। मोराबादी स्थित हॉकी स्टेडियम के कॉन्फ्रेंस हॉल में आयोजित तैयारियों को लेकर बारीकी से चर्चा की गई। विकास आयुक्त अरुण कुमार सिंह ने इस दौरान पदाधिकारियों को कई निर्देश दिए हैं। 27 अक्टूबर से 4 नवंबर तक पुलिस छावनी में तब्दील रहेगा मोराबादी मैदान। 27 अक्टूबर से लेकर 4 नवंबर तक Ranchi का मोराबादी मैदान पुलिस छावनी में तब्दील रहेगा। मोराबादी स्थित हॉकी स्टेडियम में होने वाले एशियाई महिला हॉकी चैंपियनशिप के सुरक्षा की जिम्मेदारी 1000 अफसर और पुलिसकर्मी संभालेंगे। बता दें, Ranchi के सीनियर एसपी चंदन कुमार सिन्हा ने बताया है कि सुरक्षा को लेकर पूर्व में जो आकलन किया गया था उसके हिसाब से 1000 पुलिस अफसर और जवान मैच के आयोजन के लिए तैनात किए गए हैं। सबसे महत्वपूर्ण Ranchi पुलिस के लिए वह हॉकी स्टेडियम है, जहां सभी मैच आयोजित किए जाने हैं। उड़ीसा के राज्यपाल के रूप में 31 को शपथ लेंगे रघुवर दास। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास 31 अक्टूबर को उड़ीसा के छब्बीसवें राज्यपाल के रूप में शपथ लेंगे। उड़ीसा के मुख्य न्यायाधीश भुवनेश्वर स्थित राजभवन में रघुवर दास को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाएंगे। श्री दास 30 अक्टूबर को सोनारी हवाई अड्डा से भुवनेश्वर के लिए उड़ान भरेंगे। तय कार्यक्रम के अनुरूप उड़ीसा सरकार का चार्टर प्लेन उन्हें लेने के लिए सोनारी हवाई अड्डा पहुंचेगा। उड़ीसा पहुंचकर वे सबसे पहले भगवान जगन्नाथ मंदिर में दर्शन पूजन के लिए जाएंगे। इसके बाद भुवनेश्वर के लिंगराज मंदिर जाएंगे।
महुआ मोइत्रा ने निशिकांत दुबे की डिग्री पर कसा तंज। भाजपा सांसद निशिकांत दुबे द्वारा टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा पर पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने के आरोपों की जांच कर रही संसद की आचार समिति गुरुवार को इस मामले पर पहली बैठक करेगी। इसमें समिति के समक्ष सांसद निशिकांत दुबे और वकील अनंत देहाद्राई के बयान दर्ज किए जाएंगे। इधर इस मुद्दे पर बुधवार को भी निशिकांत दुबे और महुआ मोइत्रा के बीच ट्विटर वार जारी रहा। निशिकांत दुबे ने अपनी शिकायत के संबंध में आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव की ओर से जांच में सहयोग करने का आश्वासन दिए जाने का पत्र एक्स पर साझा किया। इसके जवाब में महुआ मोइत्रा ने ट्वीट कर नाम लिए बिना निशिकांत दुबे को फर्जी डिग्री वाला कहकर तंज कसा। बाइक से भैंस को लगी ठोकर तो चरवाहों ने छात्र को मार डाला। dumka के हंसडीहा थाना क्षेत्र के ठांडी गांव के समीप रविवार की देर शाम फुटबॉल मैच देखकर वापस लौट रहे आदिवासी छात्र आनंद लाल सोरेन की चरवाहों ने लाठी डंडों से पीटकर निर्मम हत्या कर दी। बच निकले साथी ने तीन घंटे बाद स्वजन को फोन से घटना की जानकारी दी है। बता दें, मौके पर पहुंची हंसडीहा थाना की पुलिस आनंद लाल को सीएचसी सरैयाहाट ले गई, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। सोमवार को शव का पोस्टमार्टम कराया गया। पुलिस ने अज्ञात के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज किया है। हत्यारों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर लोगों ने पाँच घंटे तक सड़क जाम रखा। 27 अक्टूबर से 5 नवंबर तक hockey championship entry free. Jharkhand की राजधानी Ranchi अंतर्राष्ट्रीय हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी के लिए पूरी तरह तैयार है। शुक्रवार 27 अक्टूबर से मोराबादी स्थित मरांग गोमके जयपाल सिंह एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में पहली बार महिला एशियन चैंपियन ट्रॉफी शुरू होगी। बता दें, इस चैंपियनशिप में भाग लेने वाली सभी टीमें Ranchi पहुंच गई है। 5 नवंबर तक चलने वाली चैंपियनशिप में कुल 20 मैच खेले जाएंगे। 27 अक्टूबर से 2 नवंबर तक लीग मैच खेले जाएंगे। प्रतिदिन तीन मैच होंगे। पहला मैच शाम चार बजे से, दूसरा मैच शाम छः पंद्रह से, जबकि तीसरा मैच रात साढ़े आठ बजे से खेले जाएगा। वहीं स्टेडियम में दर्शकों के प्रवेश के लिए कोई शुल्क नहीं रखा गया है, यानी दर्शक सभी मैचों का लुत्फ निःशुल्क उठा सकेंगे। दर्शकों को प्रवेश पहले आओ पहले पाओ की तर्ज पर मिलेगी। वहीं जो दर्शक स्टेडियम में प्रवेश से वंचित रह जाएंगे, वह स्टेडियम के बाहर लगी एलईडी स्क्रीन पर मैच का लुत्फ उठा सकेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.